Hello students, myself Birbal sahu, Assistant Professor of Bharati Group of College, Department of Mathematics. Last classes में स्टूडेंट्स हमने देखा था फूरियर सीरीज़ के बारे में। हमने फूरियर सीरीज़ का पूरा यूनिट पढ़ा है। उसमें हमने half range Fourier series, full range Fourier series, Dirichlet condition, even odd function, इन सब बारे, इन सब टॉपिक्स के बारे में पढ़ा है, ठीक है। और फूरियर सीरीज से कुछ क्वेश्चंस को भी हमने सॉल्व किया है। आज हमारा टॉपिक है, जो नया टॉपिक है, वो है students differential equation. Differential equation of first order and first degree के बारे में पढ़ेंगे। जनरली हम लोग differential इक्वेशन पढ़ते हैं तो क्या दिखाया जाता है कि एक ऑर्डिनरी differential इक्वेशन होता है और एक पार्शियल differential इक्वेशन होता है। और जो हम बैक क्लासेस पढ़ते हैं, जो पिछली कक्षाओं में हमने पढ़ा है, वो होता है नॉर्मल differential इक्वेशन। उन्हीं नॉर्मल differential इक्वेशन की प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके आज हम पढ़ेंगे differential equation of first order and first degree. First order की और फर्स्ट डिग्री की हम क्या पढ़ेंगे, differential इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन चलिए आइए उससे पहले हम देखेंगे, है ना, देखेंगे कि differential इक्वेशन क्या होते हैं, इसके टाइप्स क्या होते हैं, है ना, कितने टाइप होते हैं। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि डिग्री क्या होती है, मतलब ऑर्डर ऑफ डिग्री किसके लिए, differential इक्वेशन के लिए, order of, first order of D, first order of, sorry ये बोल सकते हो आप, order of differential equation and degree of differential equation, आप ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से हम इसके बारे में जानेंगे कि differential इक्वेशन होता क्या है स्टूडेंट्स, उसके पूरे विषय के बारे में, उसके टॉपिक के बारे में हम आगे धीरे धीरे करके पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले हम पढ़ेंगे उसका डेफिनेशन वगैरह के बारे में, ठीक है। जो डेफिनेशन है उसके विषय में जानेंगे और उसके टाइप्स के बारे में देखेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आपके पास। चलिए स्टूडेंट्स, आज हमारा नया टॉपिक है, नया यूनिट है, differential equation of first order and first degree. इससे पहले हम फर्स्ट ऑर्डर या फर्स्ट डिग्री के बारे में जानें, differential इक्वेशन के डेफिनेशन के बारे में देखते हैं और उसके टाइप्स के बारे में जानेंगे। तो ठीक है, चलिए देखते हैं स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं। ये आपके पास differential इक्वेशन का डेफिनेशन है, क्या कहता है देखिए, a differential equation is an equation it involve independent and dependent variables and the derivatives of the dependent variable, ठीक है। क्या कहता है देखिए आपको यहाँ पे स्टूडेंट्स, ये कहता है आपके पास कि differential इक्वेशन एक ऐसा इक्वेशन होता है जिसमें क्या-क्या इन्वॉल्व होते हैं, उसमें आपके पास इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल इन्वॉल्व होते हैं और साथ में जो इसके डेरिवेटिव्स होते हैं, जो इसके डेरिवेटिव के वेरिएबल्स होते हैं वो भी क्या होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, मैंने क्या कहा देखिए यहाँ पे आपको डेफिनेशन में बताया गया है स्टूडेंट्स कि आप जब डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ते हैं तो डिफरेंशियल इक्वेशन में हम क्या-क्या इन्वॉल्व करते हैं, क्या-क्या शामिल होता है उसमें, उसकी परिभाषा कहती है, इसका डेफिनेशन कहता है कि इसमें इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल रहते हैं, साथ में जो उसके डेरिवेटिव्स रहते हैं, है ना, जो इसके डेरिवेटिव्स रहते हैं वो भी कैसे होते हैं, वो भी एक डिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं स्टूडेंट्स। ठीक है, कैसे होते हैं, वो भी एक डिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं। ठीक, ये होता है डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए। आया समझ में? ध्यान से सुनिएगा क्या क्या यूज़ करते हैं, क्या क्या इन्वॉल्व रहता है। इसमें इन्वॉल्व रहता है इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल, साथ में जो इसके डेरिवेटिव्स रहते हैं वो कैसा रहता है, वो डिपेंडेंट वेरिएबल रहता है। ठीक है, देखिए आपको एक फंक्शन बना के दिया गया है, क्या कहता है देखिए यहाँ से, if y equal to f of x, if y equal to f of x, तब देखिए आपके पास फंक्शन क्या बनेंगे, तब आपके पास बनता है, नीचे देखिए यहाँ पे दिया गया है, तब आपके पास यहाँ पे फंक्शन बनेंगे स्टूडेंट्स, ये देता है then d y upon d x comma d square y upon d x square comma d cube y upon d x cube etcetera d power n upon d power n y upon d x power n करके। ठीक है, ये इसके डिफरेंशियल होते हैं, जो इसके डिफरेंशियल करने पर इक्वेशन जो बनते हैं उसके फॉर्म होते हैं। ठीक है, अब इसी के बेस पे अगर मैं फॉर्म बना दूँ, फंक्शन का फॉर्म रेडी कर दूँ, अगर इसी के बेस पे मैं फंक्शन का फॉर्म अगर रेडी कर दूँ स्टूडेंट्स, तो क्या दिखाएगा देखिए आपको यहाँ पे ये देता है f of x comma y d y upon d x comma d square y upon d x square etcetera d power n y upon d x power n equal to zero. आप या ये कह सकते हैं कि आपके पास जो इक्वेशन दिया है y equal to f of x, उसका अगर आप डिफरेंशियल कर देते हैं तो डिफरेंशियल करने के बाद जो उसके फंक्शंस बनेंगे वो फंक्शंस किस फॉर्म में बनते हैं, वो फंक्शंस बनते हैं स्टूडेंट्स इस फॉर्म में। वो फंक्शन किस फॉर्म में बनेंगे, वो फंक्शंस बनते हैं इस फॉर्म में। किस फॉर्म में, ये f of x y d y upon d x comma d square y upon d x square etcetera d power n y upon d x power n equal to zero, इस फॉर्म में वो बनता है स्टूडेंट्स। ठीक है, तो ये होता है आपके पास किसके लिए, डिफरेंशियल इक्वेशन का डेफिनेशन। क्लियर है? चलिए इसके आगे देखते हैं हम क्या देखेंगे, उसके टाइप्स के बारे में जानेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या दिया है, उसके टाइप्स दिए हैं, types of differential equation. Types of क्या दिया है, डिफरेंशियल इक्वेशन। क्या दिया स्टूडेंट्स यहाँ से, यहाँ पे दिया है टाइप्स ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। तो टाइप्स में क्या क्या दिया है देखिए, फर्स्ट आपको कहता है, फर्स्ट में कहता है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, सेकेंड में कहता है आपको पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। ठीक है, मतलब इसे कितने टाइप्स होते हैं, जनरली जो हम लोग पढ़ते हैं उसके सिर्फ दो ही टाइप होते हैं, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन और पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। अगर ऐसे आप पढ़ेंगे इसके अंदर के टॉपिक और सब टॉपिक के बारे में तो बहुत सारे होते हैं। होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन भी होता है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन भी होता है, एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन भी होता है, है ना। तो इस प्रकार से बहुत सारे डिफरेंशियल इक्वेशन इसके अंदर के सब टॉपिक होते हैं स्टूडेंट। आप इन दोनों को चेक करेंगे, दोनों को पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। जैसे फर्स्ट में आपको मिलेगा सेपरेशन के बारे में मिलेगा, इसमें भी आपको सेपरेशन के बारे में मिलेगा, है ना। तो ये होता है दोनों के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए देखिए आगे क्या कहता है। आगे आपको बताया जाएगा फर्स्ट ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के बारे में, ठीक है। ये तो इसके टाइप्स हो गए। अब आपको बताएंगे हम ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन होता क्या है। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स क्या कहता है ये आपके पास फर्स्ट में। देखिए आपका डेफिनेशन कहता है, कहता है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, कहता है a differential equation which involve on one independent variable and one or more than dependent variable is an ordinary differential equation. ये कहता है कि एक डिफरेंशियल इक्वेशन होना चाहिए जिसमें क्या इन्वॉल्व होता है, उसमें इन्वॉल्व होता है स्टूडेंट्स ओनली वन, ये यहाँ पे ओनली वन, सिर्फ क्या होता है एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। ओनली वन मतलब क्या हो गया आपके पास, सिर्फ एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है और साथ में क्या होता है एक से अधिक, वन एंड मोर देन, एक से अधिक क्या होता है डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। ये होता है स्टूडेंट्स आपके पास ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए। किसके लिए होता है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए। क्लियर हुआ स्टूडेंट्स। इसलिए क्या कहते हैं ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है, जिसमें ऐसे वेरिएबल्स इन्वॉल्व होते हैं, जिसमें ऐसे वेरिएबल्स इन्वॉल्व होते हैं जो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल यूज़ करता है और क्या होता है एक से अधिक डिपेंडेंट वेरिएबल का यूज़ करता है, वो कहलाता है आपके पास ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। क्या कहलाएगा वहाँ पे, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए, ठीक है। चलिए इसके क्वेश्चंस को देखते हैं, इसके एग्जांपल्स देखते हैं क्या है एग्जांपल्स में स्टूडेंट्स। देखिए स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो गया आपके पास, ये बता दिया गया, ये इसके एग्जाम्पल्स है। क्या कहता है एग्जाम्पल्स में, d y upon d x plus x square y equal to sine x, d y upon d x plus x square y equal to sine x. तो क्या कहता है, where x is a independent and y is a dependent. तो इस फंक्शन में क्या हो जाएगा, जो ये एक्स दिया हुआ है, एक्स क्या हो जाएगा आपके पास इंडिपेंडेंट होगा। क्यों इंडिपेंडेंट होगा, क्योंकि इसी एक्स के रिस्पेक्ट में आप इस, इस पूरे फंक्शन का आप क्या करते हैं, डिफरेंशियल करते हैं। इस एक्स के रिस्पेक्ट में आप इस पूरे फंक्शन का क्या करेंगे, डिफरेंशियल करेंगे। तो किसकी वैल्यू निकलती है वहाँ पे, डी वाई की वैल्यू निकलती है। और ये वाई किस पे डिपेंड करता है, ये वाई एक्स पे डिपेंड करता है, ठीक है स्टूडेंट्स। इसलिए कहा गया है कि एक्स जो है आपके पास क्या हो जाएगा, वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, एक्स जो है आपके पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएगा और वाई क्या हो जाएगा, वाई आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। जनरल हम कहें, जनरली हम कहते हैं कि क्या हो जाएगा आपके पास, ये एक्स जो है, सॉरी वाई जो है किस पे डिपेंड करता है, वाई जो है एक्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। वाई जो है किस पे डिपेंड करता है, एक्स पे। इसीलिए क्या हो जाएगा, एक्स हमारे पास इंडिपेंडेंट में आता है और वाई किस में आता है हमारे पास, वाई जो है वो स्टूडेंट्स वो डिपेंडेंट वेरिएबल में आता है। क्लियर हुआ। चलिए आगे देखते हैं और एग्जाम्पल एक।
देखिए स्टूडेंट्स आगे कहता है सेकेंड एग्जांपल में d y upon d t plus d x upon d t equal to sine x करके, ठीक है, दिया हुआ है आपके पास d y upon d t plus d x upon d t equal to sine x. तो यहाँ क्या कहेगा आपको, देखिए where t is independent, t हमारे पास क्या हो जाएगा, नीचे दिया हुआ है टी, ध्यान देंगे ना, तो नीचे क्या है आपके पास, टी नीचे है, अपॉन में है, है ना, इसे क्या है न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर में है, न्यूमिनेटर में क्या है एक्स एंड वाई है, डिनोमिनेटर में क्या दिया आपके पास, टी दिया है, तो टी क्या हो जाएगा आपके पास, इंडिपेंडेंट हो जाएगा, एक्स और वाई क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, एक्स और वाई हो जाएगा आपके पास, वो डिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है, एक्स वाई डिपेंडेंट वेरिएबल है, किस पर डिपेंड करता है ये, एक्स और वाई किस पर डिपेंड करता है स्टूडेंट्स, एक्स और वाई जो है टी पे डिपेंड करता है, क्योंकि इस पूरे फंक्शन का आप जब डिफ्रेंशिएट करते हैं तो किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट होता है, पूरे फंक्शन का डिफ्रेंशिएट होता है स्टूडेंट्स टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है, किसके रिस्पेक्ट में होता है स्टूडेंट्स, टी के रिस्पेक्ट में, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स वाई जो है वो डिपेंडेंट हो जाएगा और टी हो जाएगा आपके पास एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल का फॉर्म में, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे देखते हैं आपके पास अब पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन, इसका सेकेंड टाइप क्या है, है ना। देखिए स्टूडेंट्स, है ना, आपके पास ये हो जाएगा आपके पास partial differential equation, second type है ये किसका, डिफरेंशियल इक्वेशन का सेकेंड टाइप। अब देखिए यहाँ दिया है an equation which involve partial derivatives with respect to one or more than independent variable and one dependent variable is called partial differential equation. अब जस्ट ये अपोजिट है, किसका अपोजिट है स्टूडेंट्स, ये जस्ट अपोजिट है आपके पास ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन का। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में आप क्या करते हैं, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में आपके पास सिर्फ एक और एक ही क्या होता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, और एक से अधिक आपके पास क्या होता है, वो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। बट इसमें क्या है, जस्ट इसके अपोजिट होता है, इसमें एक से अधिक क्या होता है, एक से अधिक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, एक से अधिक क्या होता है, एक से अधिक होता है इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और केवल एक ही क्या होता है, वो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है स्टूडेंट। देखिए एग्जाम्पल में, है ना, एग्जाम्पल आपको बताता है, यहाँ पे आप जब करोगे तो क्या देगा, फर्स्ट एग्जाम्पल कहता है आपको y square del square z upon del x plus x y del z upon del y equal to N Z. अब इस फंक्शन को आप देख लीजिए, ये जेड और जेड और ये जेड, जेड पूरे फंक्शन में है, ठीक है, जेड क्या है, जेड हमारे पास पूरे फंक्शन में है, जेड पूरे फंक्शन में है, बट यहाँ पे क्या दिया है, एक इस, इस इक्वेशन में दिया है आपको एक्स और इस इक्वेशन में आपको क्या दिया है वाई करके। तो ये जो फंक्शन है, इस फंक्शन को मुझे क्या करना पड़ेगा, जब मैं इसका डिफरेंशियल करता हूँ, कैसा डिफरेंशियल रहेगा, पार्शियल डिफरेंशियल। तो देखिए यहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल कितना है स्टूडेंट्स, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हमारे पास दो हो जाएंगे, है ना, टू इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, एक्स एंड वाई, ये दोनों क्या है अपने पास स्वतंत्र है, ठीक है, इंडिपेंडेंट है।
ठीक है स्टूडेंट्स, ये दोनों अपने पास स्वतंत्र है। तो क्या करना पड़ता है इसमें, जब मैं किसी क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में, तो मुझे क्या करना पड़ता है, इस इक्वेशन को वन टाइम एक्स के रिस्पेक्ट में और वन टाइम वाई के रिस्पेक्ट में मुझे डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। उस कंडीशन में क्या होगा, जब इस फंक्शन का मैं एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करता हूँ, कैसा डिफरेंशियल रहेगा वो, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है ना। देखो तो कैसा हो जाएगा, जब मैं एक्स के रिस्पेक्ट एक्स के रिस्पेक्ट में इस फंक्शन का मैं क्या करूँगा, वहाँ पे डिफरेंशियल करूँगा, तो y वाला टर्म्स क्या हो जाएगा, y वाला टर्म्स आपके पास हो जाएगा कांस्टेंट, केवल किसका हो जाएगा, जो x वाले टर्म्स रहेंगे या x variable रहेगा उसी का ही क्या होता है यहाँ पे डिफरेंशियल होता है, और y वाले जितने भी डिपेंडेंट वेरिएबल रहेंगे या इंडिपेंडेंट वेरिएबल रहेंगे सब क्या हो जाते हैं वहाँ पे, वो वैसी के वैसी रहेंगे या फिर ज़ीरो हो जाते हैं, या आप कह सकते हैं कांस्टेंट हो जाते हैं। Y वाले पूरे टर्म्स क्या हो जाएंगे आपके पास, कांस्टेंट हो जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टर्म्स में क्या करता हूँ, देखिए नेक्स्ट टर्म्स में हम करते हैं कि इसी इक्वेशन का y के रिस्पेक्ट में क्या करता हूँ मैं, डिफरेंशियल करता हूँ। Y के रिस्पेक्ट में क्या करूँगा मैं, उसे डिफ्रेंशिएट करूँगा। जब y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करता हूँ स्टूडेंट्स, तो उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में होता है कि x वाले जितने भी वेरिएबल्स रहेंगे वो क्या हो जाते हैं वहाँ पे कांस्टेंट हो जाते हैं, उनका हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते। ठीक है, इस प्रकार से हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, ये पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को देखते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि इसमें जब हमारे पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है वो एक से अधिक होता है और डिपेंडेंट वेरिएबल क्या होता है, केवल एक ही होता है। ठीक है, ये होता है स्टूडेंट्स आपके पास पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के पास। ये फर्स्ट एग्जांपल था, एक सेकेंड एग्जांपल है। देखिए देखिए स्टूडेंट्स यहाँ से क्या दिया आपको, सेकेंड एग्जांपल दिया है। सेकेंड एग्जांपल क्या कहता है आपको, सेकेंड एग्जांपल कहता है del square z upon del x square minus a square del square z upon del y square equal to zero. ये भी आपको सेम प्रोसेस बताएगा। ठीक है, ये भी आपको क्या बताएगा स्टूडेंट्स, ये भी आपको सेम प्रोसेस ही बताएगा कि इस फंक्शन को मुझे क्या करना पड़ेगा, है ना, जितने बार या वन टाइम या सेकेंड टाइम, टू टाइम क्या करना पड़ेगा, टू टाइम इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर दिया हुआ है तो टू टाइम क्या करना पड़ेगा इसे मुझे, टू टाइम इसे मुझे स्टूडेंट्स एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करना पड़ेगा और टू टाइम क्या करना पड़ेगा मुझे इसको वाई के रिस्पेक्ट में इसको डिफरेंशियल करना पड़ेगा। ठीक है, तो उस कंडीशन में जब एक्स का डिफरें एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करते हैं तो वाई वाले पूरे वेरिएबल्स क्या हो जाएंगे, कांस्टेंट हो जाएंगे, और जब वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स वाले वेरिएबल्स क्या हो जाते हैं वहाँ पे, कांस्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे भी एक लाइन लिख के दिया भी गया है कि वेयर z is dependent, है ना, where z is dependent variables and x y are independent variables करके। क्लियर स्टूडेंट्स, तो ये होता है कि इसके लिए आपके पास ये पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में होता है। आपने एग्जांपल भी देख लिया स्टूडेंट्स। ठीक है, चलिए इसके आगे देखते हैं हम क्या देखेंगे, ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। देखिए स्टूडेंट्स क्या कहता है, order of a differential equation, order of a differential equation. तो क्या कहेगा देखिए फर्स्ट में, the order of a differential equation is the order of the highest differential coefficient which which cross into, है ना, इन इट दिया हुआ है, ठीक है, इन इट, है ना। कहता है the order of a differential equation is the order of the highest differential equation coefficient which cross into in it है, इन इट, है ना, क्रॉस इन इट करके, है ना। Thus if a differential equations contains nth and lower derivatives it is said to be of nth order. क्या कहता है देखिए, ये कहता है the order of a differential equation is the order of the highest differential coefficient. Order of the differential equation में क्या होता है, ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन में होता है स्टूडेंट्स, ये कहता है कि, कि highest differential coefficient which cross into in it दिया है, है ना, इन इट, है ना, क्रॉस इन इट, है ना। तो क्या होना चाहिए इसमें आपके पास, किस कहाँ तक दिखाता है ये, हाईएस्ट क्या रहेगा डिफरेंशियल इक्वेशन का, highest differential coefficient. Highest differential coefficient इसमें क्या होता है, वो जो एन टाइम कर सकते हैं, एंथ टाइम, ठीक है, एंथ टाइम जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं कि जो भी डिफरेंशियल इक्वेशन होगा उसी का ऑर्डर होगा। अब ऑर्डर में जब आप पढ़ते हैं तो आपको क्या दिखाया जाता है स्टूडेंट्स, वन टू थ्री। देखिए जब किसी आप जब किसी इक्वेशन का डिफरेंशिएट करते हैं, किसी भी इक्वेशन का जब आप डिफरेंशिएट करते हैं स्टूडेंट्स, तो क्या होता है, वन टाइम होता है, टू टाइम होता है एंड थ्री टाइम होता है। ऐसे करते करते हम क्या करते हैं, एन टाइम डिफरेंशियल करते हैं। तो एन टाइम जब डिफरेंशियल करते हैं तो वही क्या बताता है, वो हाईएस्ट ऑर्डर जब जाएगा, कितने ऑर्डर तक जा सकता है वो, हाईएस्ट ऑर्डर। तो हाईएस्ट ऑर्डर में क्या रहेगी, हाईएस्ट ऑर्डर में क्या रहता है आपके पास, एंथ टाइम ऑर्डर रहता है। सक्सेसिव डिफरेंशियल में आता है, डिफरेंशियल आप करते जाइए करते जाइए, कहाँ तक होता है वो, वन टू जीरो। बट अगर वो इक्वेशन क्या हो जाए, डिफरेंशिएट करने के बाद भी वो आगे बढ़ता जाए बढ़ता जाए, इक्वेशन सिर्फ क्या हो, रिप्लेस होते जाए, तो कहाँ तक जाते हैं उसको, एंथ ऑर्डर तक लेके जाते हैं। वही ऑर्डर क्या रहेगी आपके पास, वो हाईएस्ट ऑर्डर में आएगी और एन टाइम ऑर्डर में आती है, एंथ टाइम ऑर्डर में आ जाती है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये होता है आपके पास order of a differential equation. मतलब क्या हो जाएगा, सिंपल से अगर हम कहें जनरली जनरल लैंग्वेज में कहें तो हो जाता है कि इस इक्वेशन का ऑर्डर बताना। ऑर्डर बताना मतलब कितने टाइम उसको आपने डिफरेंशियल किया है, टू टाइम, थ्री टाइम या फोर टाइम, वो उसके पावर पर डिपेंड करता है और इक्वेशन पर डिपेंड करता है कि वो कहाँ पे जाके एंथ टाइम डिफरेंशियल को वो शो अप करता है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए ये हो गया आपके पास। अब इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे degree of a differential equation. देखिए स्टूडेंट्स, ये कहता है degree of a differential equation, ये कहता है the degree of a differential equation is the degree of the highest differential coefficient which occurs in it which the differential equation is dependent of the Radials and fractions power. ठीक है स्टूडेंट्स, क्या कहता है, the degree of a differential equation is the degree of the highest differential coefficient which occurs in it which sorry when the differential equation is independent equation is independent of independent of radial and fractional powers. Equation of highest equation of degree higher than 1 are also called non-linear. तो देखिए आप जब बताएंगे तो इसमें भी आप क्या देखते हैं स्टूडेंट्स, उसकी डिग्री चेक करते हैं, ठीक है ना। किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का आप क्या करते हो, उसकी डिग्री चेक करते हैं। इसीलिए कहा गया है कि जब आप इसका पावर बताएंगे, सॉरी जब इसका आप क्या बताएंगे, ऑर्डर बताएंगे, तो साथ में क्या आती है, डिग्री भी आती है। कहने का मतलब अगर आप किसी इक्वेशन का ऑर्डर बताते हैं तो वो होल टू दी पावर में आपको दिखाएगा। आप उसका ऑर्डर बताएंगे तो होल टू दी पावर में दिखाएगा। अगर आप डिग्री अगर आप डिग्री बताते हैं तो वो सिर्फ किसी एक फंक्शन का इक्वेशन बताएगा, जैसे x का हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये इसकी डिग्री हो गई, एक्स क्यूब ये इसकी डिग्री हो गई, लेकिन d y upon d x whole to the power two, ये क्या हो जाएगा इक्वेशन आपके पास, ये उसका ऑर्डर हो जाएगा। मतलब पूरे इक्वेशन का पावर है कितना, अब पूरे इक्वेशन में हाईएस्ट पावर कितना है, पूरे इक्वेशन में अगर हाईएस्ट पावर टू है तो वो क्या हो जाएगा, उसका ऑर्डर हो जाएगा। और पूरे इक्वेशन में हाईएस्ट डिग्री किसकी है, मतलब सबसे बड़ा इक्वेशन कौन सा है, उस इक्वेशन में ये देखना है कि उसकी पावर में एलिमेंट कितने हैं, मतलब कौन से एलिमेंट है, टू है, थ्री है या फोर है। तो जो सबसे हाईएस्ट रहेगा वही हो जाएगा, उसकी डिग्री हो जाएगी स्टूडेंट। कहने का मतलब देखिए हाईएस्ट डिग्री या हाईएस्ट ऑर्डर वो बाद में आएगा, first order and first degree हम पढ़ रहे हैं। तो किसी भी इक्वेशन का डिग्री और ऑर्डर आप कैसे डिसाइड करते हैं कि अगर आपके पास कोई भी एक इक्वेशन दिया है, उस इक्वेशन को आप चेक करिए, पूरे इक्वेशन में अगर आप क्या दिया है, आपको पूरे पावर एक, एक समान दिए हैं, है ना, पूरे में क्या दिया है, एक समान दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा, या हाईएस्ट हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, क्या कह रहा हूँ मैं, देखिए अगर किसी भी इक्वेशन को आप देखिए, उस पूरे पा उस पूरे इक्वेशन का ऑर्डर आप चेक कीजिए, जो हाईएस्ट ऑर्डर है, मतलब किसी भी इक्वेशन में उसका ऑर्डर क्या है, सब में उसमें बताने के बाद आप जैसे ऑर्डर बताएंगे तो सबसे उसका हाईएस्ट ऑर्डर क्या है, हाईएस्ट ऑर्डर जो रहेगा वही उसका हाईएस्ट ऑर्डर कहलाएगा स्टूडेंट्स। और जो डिग्री रहेगी, जो हाईएस्ट डिग्री रहेगी, जो हायर डिग्री रहेगी, वही क्या कहलाएगा, उसका हायर डिग्री इक्वेशन कहलाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप क्या देख सकते हैं, इस टाइप से आप स्टूडेंट देख सकते हैं इसकी डिग्री और क्या देख सकते हैं इसका ऑर्डर। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए इसके आगे हम पढ़ेंगे इसके क्वेश्चंस को और इसके कुछ प्रॉपर्टीज़ है उसके बारे में हम आगे नेक्स्ट क्लास में देखेंगे स्टूडेंट्स। ठीक है, कुछ डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। Thank you.